वहां से में बहुत सारे प्रोपेशनल कोर्से से जैसे डिपलोमान फार्मसी बैचलर फार्मसी यह में आज की दिनों में नॉट ओंडी दीज कोर्से सब्सक्राइब अच्छी पूजिशन के साथ अच्छी सालरी यह सब आपके एक्सपेक्टेड अगर होना चाहिए तो आपक वो आदर स्कील्स आज सो गेन करने चाहिए तो इसके लिए बहुत सारे आलाइन कोर्से से जो पोस्ट ग्राइब डिपलोमा के कोर्से से जैसे ड्रग रेगुलेटरी अफेर फार्मा को विजिलन्स देन क्वालिटी आशूरंस क्वालिटी कंट्रोल में कोर्से से तो क्लिन क्ची ऊनुफर्सीटी से आपको ये कोर्सेश प्रवाइड किए जाएगे एक प्रूपेश्नल कोर्सेल तो आप वो करेंगे ही लेकिन एकसरा कोर्से मतलब आपको रेट करने के लही चुछ से ऑगर आपको प्रॉइड करेगी तो कैसा रहे गा और उब बिल्कुल फ्री तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा वर्ल्ड के टॉप क्लास इन्वर्सिटीज ने पार्मसेटिकल स्टुडेंट्स के लिए इस लोगडौन पिरेड में जो स्टुडेंट्स कुछ नए स्कील्स सिखना चाहते है ते उसके लिए यह वीडियो आपके लिए बहुत इहम है आपको इस वीडियो में डिफरेंट कोर्स बताऊंगा डिफरेंट डिफरेंट कोर्स इसके साथ आपकी नॉलेज भी गेन हो नमस्ते दोस्तों मैं आपका दोस्त अमित आप सब का मेरी यूटूब चैनल तिंग्स बैमित मैं आर्दिक सब्सक्राइब सब्सक्राइब आपको इंटरनेर में सब्सक्राइब एड़ि Kiss that The के लिए प्लैटफॉर्म इहां पर आपको फार्मोसोटिकल स्टॉडेंस के लिए उन्हों ने एपोड के ओफर किये गये तो वहां पर इनुवर्सिटीय आप कैलीफोरिया जैसी इनुवर्सिटीय ने भी यहां या पो आप कोके अपर चाहिए तो उस कोर्स के बार में जाते हैं तो पहला कोर से ड्रगों डि इसकोरी के बार में तो यह बीगिनर लिवल का कॉर्सते यह जोएन कर सकते हैंegh आप को क्या जानेंगे तो आप जानेंगे ड्रग श्रु अन सब्सक्राइर फैरप स legg ल क्या होता है आप कोई ड्रॉट करते हैं तो उसके अकॉरण इसकी एक अच्छा सा डिजाइन ड्रॉट करना है आपको जो विड्गूल नहीं वना चाहिए बहुत सारे ड्रॉट करेश करने के बाद भी कभी वो यहाँ पर यहाँ पर आपलाई कि जाती है तो यह कोर्स में यह हैrabLaborators के साथ के साथ दूसरा ऑपको करना ज़रूरी तो वो धिंसले Origin केलिफोरनिय ने होफर किया है आपको तो यहां पर आप बढ़ेखेंगे सन्तिक्रिश ओप क्लिनिकल डेवलपमेंट और साथ में आप यह भी देखेंगे डिजाइनिंग क्लिनिकल प्रोटोकॉल्स कैसे डिजान करते जो आपको सेप्टी एंड एपी कैसी ऑप मल्टीपल ठेराप्यूटिक एरियाज में काम कर सेके तो और आपको और एक चीज यहाँ पर सीखनों को मि लेंगे तो यह होगा ड्रॉपमेंट सेगंड कोर्स है नेक्स कोर्स के बार में बात करते है तो वह है ड्रग यूज ड्रग पॉलिसी एंड हेल्थ यह बिगिनर लेवल का कॉर्स है और यह कॉर्स उन सभी लोगों के लिए जो एक बेसिक लेवल पर ड्रग क्या चीज दे मत पर यहां पर इस आपको सीखने को मिलेगी मोर दन फॉर्टी स्पेशालिस्टे वेरियस इंडस्ट्री से यह आपको यह पूरी चीज़े यहां पर सिखाएंगे तो यह हो गया थर्ड कोर्स नेक्स कोर्स के बार में बात करते है तो वह है ड्रग कम्यूनिक कमर्शियल प्रॉपर्टी स्ट्राटीजिस क्या रहती है यह आप सिखने को और फेस फॉर जो रहती है क्लिनिकल ट्राइल्स की यह भी आपको यहां पर सिखाए जाएगा तो यह हो गया नेक्स कोर्स अब नेक्स बात करते हैं वह है इंडस्ट्रियल बायो टेकनलोजी जो लोग एंड प्रिंसिपल सेंड रोल्स ऑब बायो प्रोसेसिंग और साथ में इंडस्ट्रियल बायो टेकनलोजी का वेरिस इंडस्ट्रिय में क्या रोल है क्या अप्लिकेशन से लाइक हेल्थ केर एग्रिकल्चर एंवर्मेंटल साहेंस में तो यह आपको सिखने को यहां पर मिलेगा न मेडिकल डिवाइसस इन्वेशन क्या रहती है मेडिकल डिवाइसस के कैसे लौच चेंज हो रहे है उसके कैसा इंपोर्टन से हिल्थ केर में अभी बढ़ रहा है तो उसके रिगार्डिंग आपको यहापर सीकने को मिलेगा तो यह हो गया नेक्स को से इंट्रोडक्शन in forensic science तो अगर यह कोर्स आप कर रहे हैं तो यह इंट्रोडक्शन in forensic science का जो कोर्स है कोर्स है जो दे रहा है यह कोर्स भी आप कीजिए एक additional knowledge आपको मिल जाएगी इससे तो नेक्स कोर्स के बारे में बात करते हैं तो वह है intellectual property law यह कोर्स भी अच्छा लगा मुझे क्योंकि आप आपको फ्री में वह सीखना है तो यहाँ पर आपको सीखने को मिलेगा patent application कैसे करना है फिर patent attorney कैसे बनते फिर copyrights कैसे अपलाई करना है और फिर trademarks कैसे अपलाई करना है तो यह various terminologies और उसके applications आपको यहाँ पर सीखने को मिलेंगे और next course है market research consumer behavior आप अगर business करना चाहते है सोचरे business करने का या entrepreneur बनने का healthcare sector में तो यह course बहुत ही अच्छा है आपके लिए एक initiative है कैसे market change हो रहा है कैसे market behavior change हो रहा है उसके accordingly आपको कौन से चीज़े अब में अबडेशन लाने बिजनेस में यह चीज़े आपको यहाँ पर सीखने को मिलेंगे यह मैंने courses बताए इससे आगे और courses है जो course offer करता है more than 40 exactly बत फिगर बताओ तो 49 courses है जो course रहने यहाँ फार्मसेट के स्टुडेंट्स के लिए offer किये मैं recommend करूँगा यह सारे courses आप कीजे और उसका आप फायदा ली नेक्स प्लाटफॉर्म है यहाँ पर फार्मसेट के इन्डिस्टर का क्या कम है लेकिन यहाँ पर जो कोर्से से वो mostly machine learning, artificial intelligence, internet of things इसके रिलेटेड या पाइथान के रिलेटेड कोर्से इन्हों ने offer किये लेकिन pharmaceutical industry के students भी यह course कर सकते और मैं तीन courses यहाँ पर select इसमें से तीन courses अच्छे जो pharmaceutical students के लिए बहुत ही मददगार होगे तो उससे पहला course है transforming healthcare and life science industry in India यहाँ पर updated technology अगर आप healthcare sector से health professionals है तो आपका hospital कैसे अच्छी तरीके से infrastructure बिल्ड़ अप कर सकते है कैसे patient को अच्छी service आप प्रोवाइड कर सकते है आपका revenue अच्छा हो सकता है आप इंट्रस्ट्रक्चर अच्छा हो सकता है और साथ में costing कम costing में आप ज्यादा तर सर्विस केसे आप दे सकते इसके बारे में यहाँ पर सिखाये गाया है next course है health tech in India यहाँ पर बताया है are we there yet मतलब इतने technology changes हो रहे हैं लेकि इंडिया में health care sector कहाँ पर है in terms of technology यहाँ पर मैंने जैसे बताया यह नैसकॉम यह specially software related courses आपर करता है तो यहाँ पर भी health care में software का क्या खाम है health care में technology का क्या खाम है या artificial intelligence और machine learning के application यहाँ पर आपको बताए जाएगी next course है Indian health take products कौन कौन से प्रोड़क्स अभी तक जो टेकनलोजी के related health care में innovate हो गये और उससे आगे कौन से हो गये और इसमें आपको कौन से अच्छी चांसे से prescription drugs जो बनाए है वो prescription drugs का importance क्या है कैसे उसकी price decide होती है कैसे उसका market decide होता है FDA regulations क्या है rules and regulations किस तरह से बनाए गए और कितने क्यूं इसका importance ज्यादा है pharmaceutical industry में यह आपको इस course के दौरान सीखाए जाएगा next चीज़े strengthening community health strengthening community health workers जो है उसको भी skilled बनाना यह एक जरूरी बात है आज की तो उसके लिए कैसे आप एक आपके health care professionals को skilled बना सकते या पिर अगर आप फार्मसित तो आप कैसे skilled pharmacist बन सकते क्या आपडेशन जरूरी है यहाँ पे इनके सब clinical pharmacy hospital pharmacy यह सब यह सेक्टर में जो काम करना चाहते तो उनके लिए यह course बहुत ही बढ़ी है next course के बारे में बात करते हैं तो Harvard University और एक course बनाए वो है जरूर यह course कीजिए आपके बहुत ही basic doubts clear हो जाएंगे fundamentals of neuroscience इस course में और last course यहाँ पर बताए गया है वो है mechanical ventilation for COVID-19 मतलब जो COVID-19 के related ventilator जो invent हो रहे तो अगर आप इसमें कुछ करना चाहते बिजनिस opportunity कौन कौन सी है कैसे ventilator के बनाते हैं उसमें information क्या है कौन से रूल में यह आता है कैसे आप इस product को बना सकते यह सारी चीज़े आपको इस course के दौरान सिखाए जाएंगी दोस्तों तो यह मैंने बताया Harvard University के courses के बारे में और भी courses है Stanford University में ने भी यह courses फार्मसेट की इंडिस्ट्री के लिए courses offer किये फिर Udemy जैसे साइट ने भी offer किये एक्चुली कुछ free courses है फिर कुछ paid है पेड भी courses अच्छे लेकिन मैं recommend करूंगा free courses आप जरूर कीजिए और अगर आपको और knowledge लाइक कीचे चानल को सब्सक्राब करना मत भूलेड़ धेर सरे लोगों तक शेर कीचे दोस्तों इस सुड़ों में इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट टूड़ी में तब तक be healthy be happy